नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Shomu's Biology के और एक वीडियो में। और इस वीडियो के सीरीज में हम बात कर रहे हैं कि immunology क्रैश कोर्स। पहला वीडियो में हम बात कर चुके हैं कि इम्यूनिटी का सेल्स, मतलब सेल्स ऑफ immune system के बारे में। सेकंड वीडियो है ये, इसके बारे में हम बात कर रहे हैं कि innate immunity क्या है, व्हाट इज innate immunity. और innate immunity के बाद हम देखेंगे एडेप्टिव इम्यूनिटी के बारे में। तो पहले वीडियो में मैंने बताया आपको कि इम्यूनिटी को दोनों हिस्से में बांटा जा सकता है, innate immunity और एडेप्टिव इम्यूनिटी। Innate immunity क्या होता है जो बॉडी में, सो बेसिकली यहां पर लिख देता हूं मैं innate immunity और एडेप्टिव इम्यूनिटी। ओके, किस हिसाब से, किस हिसाब से हम बांटते हैं? Innate immunity मींस जो ऑलवेज, ऑलवेज प्रेजेंट, जो हर वक्त मौजूद है और हर वक्त हमको प्रोटेक्ट करके रखा हुआ है। और एडेप्टिव इम्यूनिटी जो इन रिस्पॉन्स अगेंस्ट पैथोजन, उसका मतलब क्या होता है? इन रिस्पॉन्स अगेंस्ट पैथोजन, जब बॉडी के अंदर कोई पैथोजन आए, बैक्टीरिया हो सकता है, वायरस हो सकता है, प्रोटोजोआ हो सकता है, वर्म हो सकता है, तभी जाके एडेप्टिव रिस्पॉन्स बने। तो <clears throat> innate immunity के लिए कोई अलग बात नहीं है, हम जन्मों से innate immunity हमारे शरीर के अंदर है और जो मेडिएटेड होता है कुछ सेल्स और कुछ, आ, प्रोटीन्स, कुछ सेल्स रहता है उसके अंदर और कुछ प्रोटीन रहता है। सेल्स को हम सेल मेडिएटेड innate immunity कहते हैं, प्रोटीन से ह्यूमरल मेडिएटेड इम्यूनिटी, अ, कहते हैं। सिमिलरली एडेप्टिव में भी सेल मेडिएटेड होता है और ह्यूमरल होता है, मतलब एंटीबॉडी मेडिएटेड होता है। ठीक है, तो चलिए बात करते हैं innate immunity की टाइप के बारे में। यहां पर डिफरेंस आप देखो कि innate immunity always प्रेजेंट, हर वक्त प्रेजेंट है। एडेप्टिव इम्यूनिटी स्टिमुलेटेड है, मतलब एक्सपोजर टू माइक्रोब्स ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तभी जाके एडेप्टिव बनेगा। और innate immunity में क्या होता है, मैक्सिमम innate immunity का जो प्रोटेक्शन हमें मिलता है वो फिजिकल बैरियर से मिलता है बॉडी का, जैसे कि स्किन हो गया। स्किन शरीर के सबसे बड़ा ऑर्गन है, ये टोटली फैला हुआ है मैक्सिमम जगह पर, कुछ ही जगह है जहां पर स्किन नहीं है, जैसे कि यहां पर आई आप देख सकते हो, नो स्किन, मगर वहां पर म्यूकोसल लेयर होता है जहां पर भी, आ, immune system का सेल्स मौजूद होता है और हमारे जो टीयर्स हैं उसके अंदर भी एंटीबॉडी मौजूद होता है, तो हमें प्रोटेक्ट करता है। और उसके अलावा क्या होता है, सेल्स, कुछ सेल्स नाम फैगोसाइट्स, डेंड्रिटिक सेल्स और नेचुरल किलर सेल। और उसके अलावा भी कुछ प्रोटीन, मैंने कहा कुछ प्रोटीन भी होता है innate immunity का हिस्सा, और जिसको हम, जिसको हम कहते हैं कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट, ठीक है, कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन होता है। तो कॉम्प्लीमेंट को हम ह्यूमोरल innate immunity के पार्ट बोलते हैं, और जो सेल्स हैं उसको हम, अ, cell mediated immunity, innate immunity का पार्ट बोलते हैं। ठीक है, तो ये होता है innate immunity. और एडेप्टिव में आप देखो तो लिम्फोसाइट्स होता है, बी लिम्फोसाइट्स जो कि एंटीबॉडी प्रोड्यूसिंग फैक्ट्री बनेगा, और टी लिम्फोसाइट जो कि इफेक्टर बनेगा, जो बी लिम्फोसाइट को एक्टिवेट करेगा, और टी लिम्फोसाइट्स अलग-अलग टी लिम्फोसाइट को भी एक्टिवेट करेगा।
तो structure of innate immunity, innate immunity का स्ट्रक्चर के बारे में हम देखते हैं। पहली बात तो होता है कि नॉन स्पेसिफिक है, मतलब innate immunity हर वक्त मौजूद है। ये नहीं है कि बैक्टीरिया ए आया, बी आया, सी आया, वायरस एक्स वाई जेड, कोई भी चीज आए, innate immunity वैसा के वैसा ही बॉडी में होगा। और वो डिपेंड करता है कि आपके बॉडी के अंदर इम्यूनिटी कैसे बिल्डअप है। अलग-अलग इंसान में इम्यूनिटी का लेवल अलग-अलग होता है, उसका प्रोटेक्शन का स्पैन और क्वालिटी अलग-अलग हो सकता है, राइट। पेरेंट के ऊपर भी वो डिपेंड करता है। मगर यहाँ पर जो नॉन स्पेसिफिक डिफेंस है उसके प्राइमरीली कुछ डिफेंस है। मतलब ये अगर आप मान लो कि आपके शरीर जो है ये एक सिटी, एक कंट्री है और इसको आतंकवाद से प्रोटेक्ट रखना है तो immune system ये कर रहा है। तो उसके लिए एनाटॉमिकल बैरियर्स है, फिजियोलॉजिकल बैरियर्स है, फैगोसिटिक बैरियर्स और इंफ्लेमेटरी रिस्पॉन्स होता है। एनाटॉमिक और फिजियोलॉजिकल, एनाटॉमिक बैरियर्स क्या होता है? स्किन, म्यूकोजल मेम्ब्रेन्स, ये एनाटॉमिकल बैरियर्स हो गया। उसके अलावा क्या होता है? फैगोसिटिक, जहां पर macrophage होता है, neutrophil होता है। Basically neutrophil primary phagocytic cell होता है innate immunity की। और इंफ्लेमेटरी रिस्पॉन्स, इंफ्लेमेशन मतलब जब भी किसी भी जगह पर इंफेक्शन हो, काट लग गया, कुछ हो, और देखोगे वहां पर सूजन होगा, रेड होगा, स्वेलिंग हो जाएगा, पेन होगा, ये सारे के सारे चार पांच जो सिम्टम्स है ये एक साथ इंफ्लेमेटरी रिस्पॉन्स कहा जाता है। इंफ्लेमेटरी रिस्पॉन्स भी दोनों तरीके का होता है, एक्यूट और क्रॉनिक। अगर पहली के लिए पहले बार वो पहला बार हो रहा है तो वो एक्यूट कहा जाएगा, और धीरे धीरे टाइम ज्यादा टाइम से वो स्पैन में मौजूद है तो क्रॉनिक कहा जाएगा। तो बैरियर्स क्या है यहाँ पर? एनाटॉमिकल बैरियर्स में स्किन है, म्यूकस मेम्ब्रेन है, फिजियोलॉजिकल बैरियर्स में टेम्परेचर हो गया, पीएच हो गया और केमिकल मेडिएटर्स हो गया। तो देखो यहाँ पर innate सिस्टम के बारे में यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है। फिजिकल बैरियर्स में skin, hair, cilia, mucous membrane, mucus chemical secretion, digestive enzyme हो चुका है जो जाके लाइपेज होता है, प्रोटीएज होता है जो बॉडी सिक्रीट करेगा, जो जाके बैक्टीरिया और वायरस उसका प्रोटीन को प्रोटीएज डिस्ट्रॉय करेगा, लाइपेज से उसके लिपिड को डिस्ट्रॉय करेगा। एंड स्टोमक एसिड और एक प्रिवेंटिव मेजर्स होता है जहां पर बैक्टीरिया ग्रो नहीं कर पाता है, क्योंकि स्टोमक हम चीजें खाते रहते हैं, राइट, तो खाने के अंदर बहुत सारे बैक्टीरिया होगा, स्टोमक एसिड में सर्वाइव नहीं कर पाएगा, मगर फिर भी उससे निकल कर भी स्टोमक एसिड से नीचे की तरफ वो जा सकता है कभी-कभी। और स्टोमक एसिड में कुछ एग्जाम्पल जैसे कि हेलिकोबैक्टर पिलोरी सर्वाइव करता है, राइट। और उसके बाद इंटरनल डिफेंस जो है, ये तो हो गया फिजिकल बैरियर, मतलब ये पहले होगा बैरियर, राइट, तो हम फाइट नहीं करेंगे, पहले तो हम खुद को प्रोटेक्ट कर लेते हैं बैरियर से। ये सारे बैरियर्स हो गया innate immune system का। अब बैरियर को तोड़ के अगर कोई अंदर आए, कैसे तोड़ेगा? स्किन में काट लगे ना, तो मैक्सिमम टाइम पे जो हम इंफेक्शन होता है, आप खेलते खेलते गिर गए तो वहां पर आपको ऐसे काट हो गया, उंड हो चुका है। अब उंड जब हो चुका है वहीं से इंफेक्शन होगा, वहीं से डर्ट जो है मिट्टी वगैरह लग चुका है और मिट्टी के अंदर बहुत बैक्टीरिया होता है तो इंफेक्शन हो जाएगा। तो इसी से कट होगा, या फिर आप सर्जरी के बाद इंफेक्शन हो सकता है। सर्जरी मतलब वहां पे भी कट हो चुका है तो स्किन को काटना पड़ेगा ना, क्योंकि skin is a very good barrier, बहुत अच्छा बैरियर है जो हमको अच्छे तरीके से प्रोटेक्शन देता है, मगर वो जब भी ब्रेक होगा तभी जाके ये प्रॉब्लम ओरिजिनेट होगा। और इंटरनल डिफेंस क्या है? Inflammatory response, complement proteins, phagocytic cells, natural killer cells. तो innate immunity के पार्ट अगर बात करें तो फैगोसिटिक सेल्स में क्या आएगा?
फैगोसाइटिक सेल में न्यूट्रोफिल्स आएगा, macrophage आएगा। और नेचुरल किलर सेल क्या करेगा, डायरेक्टली कुछ नहीं देखेगा, कोई भी अगर इन्फेक्टेड सेल है उसको जा मार देगा, यही इसका काम है। They are only killed trained assassins, right, that's it. अब बात करते हैं कि innate immune response कैसे बनता है। ओके, innate immune response देखो फिजिकल में मैंने बताया कि स्किन, टीयर्स, टीयर में भी एंजाइम रहता है जो कि डिस्ट्रॉय करता है बैक्टीरिया को, म्यूकस लेयर होता है इंपॉर्टेंट वगैरह होता है। और ये एडेप्टिव का पार्ट है, फैगोसाइटोसिस ना, एडेप्टिव नहीं, ये भी इनेट का ही पार्ट है। फैगोसाइट्स जैसे कि monocyte, macrophage, neutrophil, natural killer cell, dendritic cells हो गया। मगर बात यह है कि रिस्पॉन्स क्या होता है। देखो फैगोसाइट्स, फैगोसाइट्स जो है वो क्या करता है बेसिकली फैगोसाइटोसिस का, फैगोसाइटोसिस का मतलब क्या होता है, वो एनगाल्फ कर देता है, खा लेता है। तो macrophage हो गया एक फैगोसाइटिक सेल, वो जाके कोई बैक्टीरिया आया उसको खा लेगा। neutrophil हो गया प्राइमरी फैगोसाइटिक, देखो neutrophil भी हो गया, वो क्या होता है enter infected tissues in large numbers, जहां पर भी इंफेक्शन हो बहुत सारा neutrophil वहां पर आ जाएगा कीमोटैक्सिस मैकेनिज्म के जरिए। कीमोटैक्सिस मैकेनिज्म मतलब एक केमिकल सिग्नल, एक केमिकल जहां पर भी इंफेक्शन हो रहा है वहां से कुछ कुछ केमिकल कंपोनेंट्स रिलीज होता है, उसको देखकर जहां से भी वो आ रहा है न्यूट्रोफिल्स उस तरफ भागेगा, तो neutrophil वहां पर जाके रिकॉग्नाइज करेगा बैक्टीरियल सेल को और उसको खा लेगा। और, और क्या है, सो बेसिकली फैगोसाइटोसिस का मतलब होता है capture, engulfment and breakdown of bacterial pathogen. Okay, तो कैप्चर करेगा, उसको बाद इंटरनलाइज करेगा, इनगल्फ करेगा, उसके बाद ब्रेक डाउन करेगा, खा लेगा, यही काम होता है। उसके बाद थ्रो, बा, बाहर की तरफ फेंक देगा। तो यही इनेट रिस्पॉन्स होता है। Important components of immune system अगर बात कर रहे हैं तो ये इनेट सिस्टम का इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स और उस कंपोनेंट का फंक्शन क्या है उसका लिस्ट यहां पर दिया हुआ है, ये आप सेव करके रख सकते हो। नेचुरल किलर सेल का काम क्या है, kill virus infected cells. Neutrophil का काम क्या है, large ingest and destroy microbes, basically bacteria और any kind of microbes. Macrophages and dendritic cell वो क्या करते हैं, ingest destroy the microbe. And सिर्फ macrophage और डेंड्रिटिक सेल जो है सिर्फ और सिर्फ खाता ही नहीं है और मारता ही नहीं है फ्रेगमेंट को, और खाने के बाद उसका एक हिस्सा बाहर की तरफ प्रोड्यूस करके दिखाता है बाकी के immune system के सेल को। इसीलिए हम macrophage और डेंड्रिटिक सेल को एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल और एपीसी भी कहते हैं। तो इसके बारे में डिटेल में हम बात करेंगे बाद में, एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल क्या है और कैसे ये काम करता है, जब हम मेजर हिस्टोकम्पैटिबिलिटी कॉम्प्लेक्स के बारे में बात करेंगे। और याद रखना कि कुछ सेल जैसे कि हो गया neutrophil, वो तो बैक्टीरिया को खाएगा मगर उसको बाहर दिखाएगा नहीं, शो नहीं करेगा, ठीक है। मगर macrophage और डेंड्रिटिक सेल बैक्टीरिया को खाएगा, उसको डिग्रेड करेगा और बाहर की तरफ शो करेगा। और कुछ है इंटरफेरॉन जो सिग्नलिंग मॉलिक्यूल है जो वायरल रेप्लिकेशन को इनहिबिट करता है, और कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट कुछ प्रोटीन्स अलग अलग नाम से C one, C two, C three, C four, C five, C six, C seven, C eight ऐसे नाम होता है उनका। तो कॉम्प्लीमेंट जैसे कि C three B is an opsonin membrane attack complex that creates hole in the membrane. So basically ये बैक्टीरिया है तो ये कॉम्प्लीमेंट क्या करेगा, एक पोर फॉर्म कर देगा, बैक्टीरिया की सेल्स के सेल मेम्ब्रेन के अंदर होल फॉर्म करेगा। उससे क्या होगा, जो कंपोनेंट है बैक्टीरिया साइटोसॉल वो बाहर आ जाएगा। उससे क्या होगा, बैक्टीरिया का ऑस्मोलैरिटी चेंज हो जाएगा और बैक्टीरिया मर जाएगा। ट्रांसफेरिन और lactoferrin, okay, iron requirement for bacterial. So ये क्या करता है, बैक्टीरिया का ग्रोथ होने के लिए आयरन का जरूरी होता है, आयरन का प्रेजेंस होना। तो ये ट्रांसफेरिन जो है वो आयरन के साथ खुद को बाइंड कर लेता है ताकि बैक्टीरिया को आयरन ना मिले और बैक्टीरिया ग्रो नहीं कर पाए। उसके साथ साथ फीवर एक रिस्पॉन्स है, एलिवेटेड टेम्परेचर बैक्टीरियल ग्रोथ को रिड्यूस करने में हेल्प करता है। Inflammatory response limit the spread of microbes. और, और एक यहाँ पे एपो बी सी थ्री जी लिखा है, apo lipoprotein is RNA editing enzyme. ये क्या करता है, हाइपर म्यूटेशन इन डीएनए और एमआरएनए, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये सारे चीजें इंपॉर्टेंट है, उसको याद रखो, ठीक है। अब बात कर रहे थे कि ये जो innate immunity इसको फर्दर हम क्लासीफाई कर पाएँगे। Innate immunity को हम फर्दर दोनों हिस्से में बांट सकते हैं, ह्यूमरल और सेल मीडिएटेड। तो सेल से भी इम्यूनिटी डिराइव होता है innate का और ह्यूमरल भी। सेल में क्या है, macrophage है, macrophage मतलब एग्जाम्पल macrophage हो गया, macrophage डेंड्रिटिक्स, macrophage क्या करेगा, इनगल्फ करेगा मगर उसके साथ प्रेजेंट भी करेगा एंटीजन को। नेचुरल किलर सेल्स हो गया, ओके, और न्यूट्रोफिल्स वगैरह तो है ही, ये सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी का पार्ट है innate में। और innate में ह्यूमरल क्या है, कॉम्प्लीमेंट, neutrophil नहीं है, सॉरी neutrophil भी होगा सेल मीडिएट के साथ, neutrophil इस साइड में होगा और कॉम्प्लीमेंट सिर्फ ह्यूमरल इम्यूनिटी के पार्ट में होगा। एक्वायर्ड बाद में हम बात करेंगे। तो दो मेजर रोल है innate immunity की, कौन से रोल्स है ये? पहले तो एक सेलुलर रोल है और दूसरा इंफ्लेमेटरी रोल है। सेलुलर रोल क्या है, फैगोसाइटोसिस है। मतलब एक बैक्टीरिया, ये एक बैक्टीरिया है, ये बैक्टीरिया अंदर आया, ये ये macrophage है, macrophage क्या करेगा, इस बैक्टीरिया को इनगल्फ करेगा। मैं इस कलर को चेंज करता हूं यहां पर, लीजिए, सॉरी चेंज नहीं हुआ, ओके, ये है बैक्टीरिया, बैक्टीरिया को इनगल्फ करेगा। तो बैक्टीरिया जो है अभी इनगल्फमेंट के बाद इसके अंदर आ चुका है macrophage, और macrophage इसको डिस्ट्रॉय कर देगा और डिस्ट्रॉय करके इसका एक हिस्सा बाहर की तरफ ऐसे ऐसे प्रेजेंट कर देगा, क्योंकि ये एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल है। तो बेसिकली ये फैगोसिटिक मैकेनिज्म हो गया। और इंफ्लेमेटरी मैकेनिज्म की, इंफ्लेमेशन के जरिए दो चीज हासिल होता है। एक तो है वैसोडायलेटेशन, मतलब हमारे जो ब्लड वेसल है वो डायलेट होता है, उसका जो थिकनेस है अंदर का डायमीटर है वो बढ़ जाता है, वैसोडायलेटेशन। और कैपिलरी परमिएबिलिटी, मतलब ये दीवार, जो दीवार को हम कैप, मतलब कैपिलरी मतलब देखो नॉर्मली जो सेल्स है आखिरकार उसमें ब्लड सप्लाई कौन करता है, कैपिलरी, राइट, कैपिलरी। और ऐसे कैपिलरी जाके उसको कवर किया हुआ होता है ऐसे, राइट। तो कैपिलरी से ही जो है ब्लड, कोई भी न्यूट्रिएंट्स हो, खाने का चीज हो, बाहर आता है, सेल्स में पहुंचता है, ऑक्सीजन जाता है और सेल से कार्बन डाइऑक्साइड बाहर आता है। सब कुछ कैपिलरी लेवल तक चाहिए होता है, क्योंकि कैपिलरी बहुत ही थिन सिंगल सेल से बना हुआ होता है उसका, उसका जो दीवार।
तो कैपिलरी परमिएबिलिटी डिपेंड करता है आ, ये innate immunity से। तो कैपिलरी का जो परमिएबिलिटी है, दीवार का जो परमिएबिलिटी है, ओपन होना क्लोज होना, वो रेगुलेट होता है। तो उसको परमिएबिलिटी जो वो बढ़ा देता है कि उससे क्या होता है कि कुछ सेल्स, मतलब मान लो कि macrophage हो गया, मान लो neutrophil हो गया, वो कैपिलरी परमिएबिलिटी बढ़ने के खातिर वो सेल्स बाहर आ सकता है। वैसे तो सेल्स बड़ा है, कैपिलरी का जो दीवार है वो उसको फांद कर वो बाहर आ नहीं सकता, मगर जब इंफेक्शन स्टार्ट हो चुका है, सेल्स immune system को पता चल चुका है, तब ज्यादा मात्रा में neutrophil हो गया, macrophage हो गया, उस इंफेक्शन के जगह पर पहुंचाना है। उसके लिए कैपिलरी का जो दीवार है उसका परमिएबिलिटी को बढ़ा देना चाहिए, और वही काम करने के लिए innate immunity यहां पर काम करता है। तो वैसोडायलेटेशन मतलब जो दीवार, मतलब जो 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 थिकनेस है इनसाइड, जो डायमीटर है वो भी बढ़ा देता है, ताकि ये जो सेल्स के बारे में हम बात करें सारे के सेल्स इसके अंदर से जा पाए, और कैपिलरी का जो दीवार है उसका परमिएबिलिटी इंक्रीज करने के साथ साथ ये सेल्स जो इंफेक्शन की साइट है, site of site of infection, वहां पर बाहर आ सकता है, राइट। ये दो चीज बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो what is the mechanism of innate immunity? Mechanism क्या है? देखो, बैरियर है skin, acidic pH and stomach and cilia. Humoral mechanism है lysozymes, basics proteins and complement वो वहां पर रहेगा। और सेलुलर डिफेंस मैकेनिज्म जैसे कि नेचुरल किलर सेल, neutrophil और macrophage मिलकर कोई भी बैक्टीरिया है तो macrophage उसको खा जाएगा, प्रेजेंट कर देगा, ताकि टी सेल भी एक्टिवेट हो पाए और एडाप्टिव इम्यूनिटी को एक्टिवेट कर पाए। वहीं पर नेचुरल किलर सेल कोई भी वायरस इंफेक्टेड सेल को मार गिराएगा, वहीं पर neutrophil भी कोई भी बैक्टीरिया को खा जाएगा। तो यही प्रोसेस है। और जो Complement सिस्टम होता है वो जाके बैक्टीरिया के शरीर के अंदर, सेल मेम्ब्रेन के अंदर होल फॉर्म करेगा, ताकि ऑस्मोटिक इंबैलेंस से, पीएच की इंबैलेंस से बैक्टीरिया मर जाए, राइट। तो यही बात है innate immunity. ये देखो यहाँ पर एक, एक बेसिक ओवरऑल ड्राइंग दिया हुआ है, यहाँ पर वायरस, बैक्टीरिया ये सब है। तो ये जाता है तो पहले तो यहाँ पर डिफेंस मैकेनिज्म है, डिफेंस मैकेनिज्म मतलब स्किन वगैरह उसको फांद कर वो अंदर गया, वहां पर डिफेंसिन्स हो गया, लाइसोजाइम्स हो गया, वो जाके वायरस और बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करेगा। अगर नहीं हो तो Complement सिस्टम है, Complement सिस्टम भी क्या करेगा, बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करेगा उसके शरीर के अंदर होल फॉर्म करके, ठीक है। तो इस बीच क्या होता है, एक्यूट इन्फ्लेमेशन हो जाता है। मतलब इन्फ्लेमेशन तब कहलाता है जब वैसोडायलेटेशन है, उसके साथ साथ बहुत सारा सेल्स, जो सेल्स ऑफ innate immunity वो बाहर आ गया, जहां पर इंफेक्शन चल रहा है, तो उस जगह में स्वेलिंग हो जाएगा, उसको हम सूजन कहते हैं, राइट। तो वहीं पे एक्यूट इन्फ्लेमेशन होता है और यहां पर धीरे धीरे जो है मास्ट सेल आ जाता है, पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियर सेल्स जो है neutrophil बेसोफिल आ जाता है, आ, तो डेंड्रिटिक सेल्स भी होता है। डेंड्रिटिक सेल्स के बारे में हम बाद में बात करते हैं। Macrophage हो गया, न्यूट्रोफिल्स हो गया, आ गया, नेचुरल किलर सेल आ गया, तो ये सारे के सारे सेल्स अब काम करने लग गया नॉर्मली। तो देखो नेचुरल किलर सेल्स तो इसका काम करेगा, मतलब वायरस इन्फेक्टेड सेल को मारेगा, neutrophil भी बैक्टीरिया को खा जाएगा। मगर सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर रहेगा macrophage का रोल, क्योंकि macrophage सिर्फ बैक्टीरिया को खाएगा ही नहीं, एनगल्फ ही नहीं करेगा, उसको डिस्ट्रॉय करेगा और बाहर प्रेजेंट करेगा। और ये macrophage जब इसको बाहर प्रेजेंट करेगा तब ये macrophage इसको प्रेजेंट करने के साथ साथ एडेप्टिव इम्यूनिटी को एक्टिवेट कैसे करेगा? एडेप्टिव इम्यूनिटी में टी हेल्पर सेल्स हैं, टी हेल्पर सेल के साथ macrophage का एक इंटरेक्शन होगा, हम इसको macrophage टी हेल्पर सेल का इंटरेक्शन, और ये टी हेल्पर सेल क्या करेगा, macrophage को सिग्नल देगा और ये और भी ज्यादा टी हेल्पर सेल को तैयार करेगा, और ये टी हेल्पर सेल सिग्नल देगा बी सेल को, और बी सेल एंटीबॉडी तैयार करेगा, और इससे क्या होगा कि innate immunity से हम एडेप्टिव इम्यूनिटी में शिफ्ट करेंगे। और ये सबसे इंपॉर्टेंट है, यहां पर एक इंटरेक्शन जो टी हेल्पर के साथ होता है macrophage का, इसको हम इंटरल्यूकिन 12 और इंटरफेरॉन आईएफएन गामा एक्सिस बोलते हैं, जहां पर इंटरल्यूकिन 12 रिलीज होता है और इंटरफेरॉन गामा से macrophage और टी हेल्पर सेल खुद के साथ एक क्रॉस टॉक होता है, जैसे कि फोन में बात कि ये चीज मैं तुम्हें भेज रहा हूं, तुम मुझे ये दो, इसका मतलब एक कंबाइंड इफेक्ट है। तो further T helper cell activate होगा, T helper cell B cell को एक्टिवेट करेगा, बी सेल मैक्रो और भी और एंटीबॉडी प्रोड्यूसिंग फैक्ट्री बन जाएगा, वो प्लाज्मा सेल बन जाएगा और एंटीबॉडी तैयार करने में स्टार्ट कर देगा। तो ये होता है innate immunity के साथ एडेप्टिव इम्यूनिटी का क्रॉस टॉक, और ये सबसे इंपॉर्टेंट है, बाद में हम इसको डिटेल में समझेंगे कैसे ये होता है। अब जो समरी, मतलब innate immunity को समराइज हम करें तो ये फिजिकल बैरियर से बना हुआ है, जैसे कि स्किन, गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट में HCl, respiratory tract, nasopharynx, cilia, eyelashes. देखो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट टोटल अगर हम देखें, ऊपर छोड़ दो, अंदर की पूरा के पूरा जो एरिया है वो स्टेराइल है, मतलब बैक्टीरिया रहता नहीं है वहां पर, इसलिए अगर बैक्टीरिया थोड़ा भी वहां पर मौजूद हो बहुत दिक्कत पैदा कर सकता है, ठीक है। क्यों नहीं रहता है? आपका सिलिया होता है, मतलब आप देखो नाक में आप कुछ घुसाने की कोशिश करोगे तो नो स्नीजिंग आएगा, क्योंकि वहां पर देखो सिलिया मौजूद है टोटली, और सिलिया जो है बाहर का कोई भी कंपोनेंट को यहां पर प्रोटेक्ट करता है अंदर जाने, ओके। डिफेंस मैकेनिज्म्स है secretions, mucus, bile, gastric acid, saliva, tear, sweat, क्योंकि ये सारे के सारे सलाइवा के अंदर कुछ एंजाइम्स हैं जो बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉय कर सकता है, गैस्ट्रिक एसिड HCl बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉय कर सकता है, टीयर के अंदर आईजी इम्यूनोग्लोबुलिन ए मौजूद होता है, आईजीए इम्यूनोग्लोबुलिन ए जो डाइमर के तौर पे मौजूद होता है, एक जे चेन से ज्वाइन किया हुआ सिक्रेटरी एंटीबॉडी भी बोलते हैं हम उसको, उससे ये हमें प्रोटेक्ट करता है। जनरल इम्यून रिस्पॉन्स, इन्फ्लेमेशन होगा, कॉम्प्लीमेंट एक्टिवेशन होगा, non specific cellular response. Cellular response जो है वो नॉन स्पेसिफिक ही है, जैसे कि natural killer cell virus infected cell को मारेगा। मैं बार बार एक ही चीज को इसीलिए रिपीट कर रहा हूं कि ताकि आपके दिमाग में ये बैठ जाए, राइट। सो देखो ल्यूकोसाइट्स के अंदर फैगोसाइट्स होगा, macrophage, मास्ट सेल, ये सारे के सारे हम बात कर चुके हैं। Complement सिस्टम के अंदर ऑप्सोनाइजेशन होता है। ऑप्सोनाइजेशन का मतलब क्या होता है? बेसिकली कॉम्प्लीमेंट आ, क्या करता है, एक सेल्स को पूरा सारे के सारे जगह से कवर कर देगा, ओके, और उसके बाद macrophage उसको आके इनगल्फ कर देगा, डिस्ट्रॉय कर सकता है, ओके।
और कीमोटैक्सिस, सेल लाइसिस, क्योंकि कॉम्प्लीमेंट जो है सेल्स के अंदर, बैक्टीरियल सेल्स के अंदर पोर फॉर्म कर देगा, होल फॉर्म कर देगा, राइट, छेद बना देगा, उसके कारण लाइसिस हो जाएगा, सेल मर जाएगा। नॉन स्पेसिफिक मतलब will defend against anything that is unintended और foreign, non self and fast. So ये जो इम्यूनिटी है, innate immunity, ये फास्ट है, बहुत तुरंत है, क्योंकि हर वक्त सेल्स मौजूद है, रेडी है प्रोटेक्ट करने के लिए। एट दिस मोमेंट मैं बात कर रहा हूं, I am surrounded by trillion of trillions of different bacteria in the air, in the surrounding area, मगर हम फिर भी जिंदा रहते हैं, ठीक ठाक फंक्शन करते हैं, क्योंकि पहले तो skin and all this barriers तो है ही, और बैरियर भी भेद हो जाए, अगर छोटा कट, छोटा मोटा कट भी हो जाए तो हम एंटीबायोटिक्स नहीं लेते, ठीक हो जाते, क्योंकि इम्यून डिफेंस हमारा अच्छा रहता है। तो यही बात होता है summary of innate immune system. आशा करते हैं कि innate immune system आपको समझने में आसान, आसानियां थे। तो अगर अच्छा लगे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। और अगले वीडियो में हम बात करेंगे एडेप्टिव immune system के बारे में, एडेप्टिव इम्यूनिटी के बारे में। तो चलिए देखते हैं एडेप्टिव इम्यूनिटी अगले वीडियो में। तो चलते हैं, बाय।